तमाम जानकारी आपने जोड़ दी और किस तरीके के सोर्सेज होते हैं उसके बारे में भी आपको पता चल गया। चाहे सिक्कों की बात करें या फिर मैं आपसे कार्बन डेटिंग की बात करूं या फिर मैं आपसे बात करूं डेंड्रोक्रोनोलॉजी की, हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशन या वर्टिकल एक्सकेवेशन की, फॉरेन अकाउंट्स की, या फिर अंदर जो आपके अकाउंट्स मिलते हैं, रिटर्न अकाउंट्स मिलते हैं, लिटरेरी अकाउंट्स मिलते हैं, उनसे, इन सबसे हमें जानकारी मिलती है अपने इतिहास के बारे में। ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं, इनको आपको याद रखना है। बात करें अब हम Paleolithic age की, जिसको old stone age भी कहते हैं। तो Paleolithic age जो है ये अर्लीस्ट stone age का Period माना जाता है, जिसको आप कहें तो ये डेवलप हुआ था प्लेस्टोसीन Period या फिर आइस एज के समय पर। आइस एज जो है इसके ऊपर एक मूवी भी बनी है, बढ़िया एक एनिमेटेड मूवी है, आप उसको देख सकते हैं, उससे आपको बहुत सारी जानकारी होगी। और 10,000 बीसी करके भी एक पिक्चर बनी है, उसको भी आप देख सकते हैं, उससे भी बहुत सारी आपको जानकारियां मिल जाएंगी। Paleolithic age के लोगों की अगर बात करें तो इनको एग्रीकल्चर के बारे में, खेती बाड़ी के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। घर कैसे बनाना है इसके बारे में जानकारी नहीं थी, पॉटरी कैसे बनानी है या फिर मेटल का यूज कैसे करना है इसके बारे में भी जानकारी नहीं थी। ये सारे पार्ट ऑफ India में फैले हुए थे सिवाय एलुवियल प्लेन्स जो इंदस या फिर गंगा, दो सिंधु नदी और गंगा नदी के आसपास की जो एलुवियल प्लेन्स है उसके अलावा ये हर जगह फैले हुए थे। इनको क्वार्ट्जाइट मैन कहा जाता था क्योंकि ये जो हथियार बनाते थे वो एक पत्थर से बनाते थे जो कि क्वार्ट्जाइट है, इसीलिए इनको क्वार्ट्जाइट मैन कहा जाएगा। और इसके साथ में आप देखें चॉपर चॉपिंग पेबल कल्चर भी कहा जाता था। ये इसीलिए कहा जाता था क्योंकि इनके जो टूल्स बनाए जाते थे वो उसी प्रकार के होते थे जो आपको देखने मिलेंगे सोहन रिवर वैली जो वेस्ट पंजाब जो कि आज पाकिस्तान में है वहां पर। तो ये सोहन कल्चर जो डेवलप होता है ये भी आपका Paleolithic age का ही एक पार्ट है, एक एग्जाम्पल है। हैंड एक्स कल्चर भी कहा जाता है क्योंकि इस समय आप देखें तो बद मदुरई, इसके अलावा अचरपक्कम जो मद्रास में है वहां पर आपको हैंड एक्स देखने मिलती है जिसको आप मद्रासियन कल्चर भी कहते हैं। इसके अलावा एक स्टैचू मिला है हड्डियों से बना हुआ मदर गॉडेस का जो कि बेलन वैली से प्राप्त हुआ था और इसको कोसाम्बी के म्यूजियम में अभी संभाल के रखा गया है। Paleolithic लोग जो थे उनको ना आग के बारे में पता था, ना खेती बाड़ी के बारे में, ना जानवरों को कैसे पाला जाता था इसके बारे में पता था। कुछ फेमस साइट्स की हम बात करें तो सोन वैली और पोटवार प्लेटो हो गया, शिवालिक हिल्स जो है नॉर्थ India में, भीमबेटका मध्य प्रदेश में, आदमगढ़ जो है नर्मदा वैली के पास में वो हो गया, कुन्नूर आंध्र प्रदेश में और फिर अदरपक्कम जो है वो चेन्नई के पास में है। ये सारी इंपॉर्टेंट Paleolithic साइट्स हो जाती है जिनके बारे में हमें याद रखना है। अब बात करें हम धीरे धीरे एवोल्यूशन होगा, समय आगे बढ़ता जाएगा। जब समय आगे बढ़ेगा तो आप देखते हैं आएगा लोअर Paleolithic age जिसमें होमो इरेक्टस आते हैं। ये होमो इरेक्टस जो है ये इवॉल्व कर रहे हैं, ये जान जाएंगे कि आग को कंट्रोल कैसे करना है, इससे जो मांस है उसको पकाना कैसे है और जानवरों को दूर कैसे भगाना है, साथ में शिकार कैसे करना है और जो फल वगैरह है उनको गैदर कैसे करना है। अब देखिए एक मजेदार बात है, आपको लगेगा कि ठीक है क्या है, दिक्कत नहीं है, एक आम का पेड़ है, गए और आम को तोड़ के ले आए।
पर आप एक बात नहीं समझ पा रहे हैं यहाँ पर कि कितना बड़ा चैलेंज है ये पता लगाना कि कौन सी चीज खाई जा सकती है और कौन सी चीज नहीं खाई जा सकती। आज तो आपको पता है कि आम खाए जा सकते हैं, लेकिन उसकी जगह और कोई जहरीली चीज है या फिर और भी इस तरीके के पेड़ पौधे हैं, तो उनकी जानकारी आपको है। उस समय ये भी आइडेंटिफाई करना बहुत बड़ा चैलेंज होता था कि क्या खाया जा सकता है और क्या नहीं। तो अपने आप में फूड गैदरिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्ट हुआ करता होगा। ये रहते कहाँ थे? या तो ये पेड़ों पर रहेंगे या फिर गुफाओं में रहेंगे। चॉपर चॉपिंग का जो सिंपल सिस्टम होता था टूल्स का, वो यूज करते थे। काफी क्रूड और रफ टूल्स होते थे इनके, जो कि पेबल्स वगैरह से छोटे छोटे जो पत्थर है उनसे बनाया करते थे। और चॉपर चॉपिंग, हैंड एक्स, हथौड़ी हो गई और क्लीवर, इस तरीके के जो छोटे मोटे हथियार हैं उनका उपयोग किया जाता था। साइट्स की बात करें तो सोन है, सोहन रिवर है जो कि आज पाकिस्तान में है, दिदवाना राजस्थान, हिरन वैली जो गुजरात में है, जो रॉक कट शेल्टर्स आपके भीमबेटका में, रॉक शेल्टर सॉरी, जो आपको भीमबेटका में देखने मिलेंगे। उसके अलावा बोरी जो महाराष्ट्र में है और बेलन वैली जो है वो मिर्जापुर में है। ये सारी जगहों पे आपको लोअर Paleolithic age के बारे में पता चलता है। इसके बाद समय और आगे बढ़ता है और अब आ जाएंगे कहानी में निएंडरथॉल्स, जो मिडिल Paleolithic age की मैं बात कर रहा हूं, पचास हजार से लेकर चालीस हजार बिफोर कॉमन एरा। यहां पर एवोल्यूशन कैसे होगा कि लैंग्वेज डेवलप हो जाएगी। लैंग्वेज के साथ में आप देखेंगे तो अभी भी ये हंटर और गैदरर ही हैं, अभी कल्टीवेशन या एग्रीकल्चर स्टार्ट नहीं हुआ है। फ्लेक कल्चर चालू हो जाएगा, मतलब छोटी छोटी जो चिप होती है पत्थर की, उससे ये टूल्स बनाने की कोशिश करेंगे। जो पपड़ी होती है ऊपर की, उससे ये टूल्स बनाने की कोशिश करेंगे। टूल्स जो होंगे अब हल्के हो जाएंगे, काफी रिफाइंड हो जाएंगे, नुकीले हो जाएंगे, जिससे अब इनको शिकार करने में आसानी होने लगेगी। जो ब्लेड्स हैं ये काफी ज्यादा पॉइंटेड हो जाएंगी, स्क्रैपिंग, बोरिंग, इन सारी चीजों के लिए यूज करने लगेंगे। ये आपको कहां देखने मिलती हैं? जो साइट्स हैं, सोन है, नर्मदा, तुंगभद्रा रिवर हो गई, उसके अलावा पोटवार प्लेटू जो है इंडस और झेलम के बीच में, संघाव केव्स जो है पेशावर पाकिस्तान में, इन सारी जगहों पर आपको मिडिल Paleolithic age के अवशेष मिलेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें अपर Paleolithic age की, तो अपर Paleolithic age में क्या बदलाव आएंगे आप सोच पा रहे होंगे धीरे धीरे जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रहा है। होमो इरेक्टस, फिर निएंडरथॉल्स और इसके बाद अब आ जाएंगे आपके होमोसेपियंस। ये बात है अपर Paleolithic age की कि अब होमोसेपियंस आएंगे और पुराने जितने भी, चाहे होमो इरेक्टस हो या फिर निएंडरथॉल्स हो, इन सबको एलिमिनेट कर दिया जाता है। समय के साथ ये खत्म हो जाते हैं और सिर्फ होमोसेपियंस ही बचते हैं। जो एवोल्यूशन है उसमें होमोसेपियंस ही अपने आप को कंसिस्टेंटली डेवलप कर पाते हैं, इवॉल्व कर पाते हैं। ये एंड ऑफ this phase में ये डेवलप हो जाएंगे होमोसेपियंस, आपको देखने मिलेंगे। पेंटिंग्स और आर्ट के भी यहाँ पर आपको अवशेष और एविडेंस देखने मिलते हैं। नए तरीके की फ्लेक बिल्ड ब्लेड कल्चर डेवलप होगा, जिसमें जो हथियार बनाए जा रहे हैं अब वो और ज्यादा हल्के हो जाएंगे। दो तरफ से कटिंग एज के लिए डेवलपमेंट कर लेते हैं, मतलब दो धारी तलवार जिसको कहते हैं, दो धारी तलवार के जो दो धारी तरीके के जो टूल्स होते हैं, यहां से भी काट सके, यहां से भी काट सके, इस तरीके के डेवलप कर लेते हैं। हड्डियों से ये सुई बना लेते हैं और हारपून बना लेते हैं। अब हारपून क्या होता है? हारपून इस तरीके से होता है, इसको आप किसी मछली के अंदर अगर घुसाएंगे तो ये जाके ये आंकड़ा यहाँ पर फंस जाता है। तो हारपून्स का भी डेवलपमेंट कर लेते हैं।
ये सब आपको देखने मिलता है। आंध्र प्रदेश की साइट है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र, इसके अलावा आप देखें central Madhya Pradesh, south of Uttar Pradesh, Chota Nagpur plateau. इसके अलावा बोन टूल्स जो है वो कुन्नूर में मिले हैं। उसके अलावा आंध्र प्रदेश में जो जगह है मुचटला चिंतमनी गावी, मुचटला चिंतमनी गावी आंध्र प्रदेश में जो है वहां से आपको ये सारी चीजें मिलती है। अब इसके बाद हम बात करेंगे एक ट्रांजिशन फेज की। ट्रांजिशन फेज कैसा, तो ये समझिए जो Paleolithic Age है उससे अब Mesolithic Age और Mesolithic से अब Neolithic Age की तरफ हमारी कहानी बढ़ने वाली है। ये जो ट्रांजिशन फेज है जिसको आप Mesolithic Age कहते हैं, यहाँ पर आपको सांप की पेंटिंग कहीं नहीं देखने मिलेगी। इसकी जो डिस्कवरी है इसका पूरा श्रेय जाता है जॉन इवांस को, जो कि आर्कियोलॉजिकल मटेरियल्स कलेक्ट करते हैं और ये सारा जो डिस्कवरी का श्रेय है ये इन्हीं को जाता है। ये एक ट्रांजिशन Period था Paleolithic और Neolithic Age के बीच में, जहां पर आप देखेंगे कि तीर कमान का उपयोग होने लगा। अब तीर कमान का उपयोग होना मतलब दूर से बड़े जो जानवर है उनका शिकार करना आसान हो गया। पहले तो क्या है कि आपको हाथ में ही पकड़ के रखना है उस चीज को, तो बड़े जानवर के सामने आप जाएंगे नहीं डर के मारे। पर अब आप देखेंगे तो तीर कमान का उपयोग होगा जिससे बड़े बड़े जानवरों को आप दूर से फायर करके मार सकते हैं। इसके अलावा आप देखें तो एनिमल डोमेस्टिकेशन, जिसमें शीप और गोट जो है उनको डोमेस्टिकेट कर लिया, जिसके अवशेष आपको आदमगढ़ में मिलते हैं, होशंगाबाद मध्य प्रदेश में और बगोर बिलवार राजस्थान में। बोन जो है इसका हड्डियों का यूज करा जाने लगा, जिसका हमें अवशेष मिलते हैं महादाता और सराई नहर राय में। जो सराई नहर राय है ये आपका प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में है। तीन ह्यूमन स्केलेटन मिले थे आपको बरिड, जो रिकवर करे गए हैं दमदमा से। उसके साथ में चार ह्यूमन स्केलेटन जो है ये आपको सराई नहर राय से मिले हैं। तो इससे आपको बरियल के बारे में आइडिया मिलता है। उसके अलावा जो माइक्रोलिथ है इसका भी एरा इसी समय पे चालू होता है। छोटे छोटे पत्थरों के टूल्स बनाना चालू कर दिए थे, जिससे हंटिंग करने लगे अब ये छोटे जानवरों के और चिड़ियों के जो बर्ड्स हैं उनकी भी हंटिंग शुरू हो गई। साथ में जो ह्यूमन कॉलोनाइजेशन है ये भी यहीं इसी समय पर आपको देखने मिलेगी। जो गंगा प्लेन्स है उसके पास में ह्यूमन कॉलोनाइजेशन भी इसी समय पर शुरू हो जाती है। अब हम देखें टूल्स किस तरीके के थे, तो माइक्रोलिथ यूज होंगे, छोटे छोटे पत्थरों के माइक्रो साइज के स्टोन्स होंगे, जिसका मतलब यह है कि अब तीर कमान का जो तीर बनाया जा रहा है, तीर के आगे आपने देखा होगा इस तरीके का एक पॉइंटेड हेड होता है। तो जो पॉइंटेड हेड है ये भी आप देखेंगे कि ये यूज करा जाएगा और ये बना जाएगा स्टोन का एक माइक्रोलिथ का, ये इस तरीके का तीर कमान बनाया जा सकेगा। साथ में रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, क्रिसेंट, क्रिसेंट इस तरीके से चंद्राकार, इस तरीके के अलग अलग जो टूल्स है ये डेवलप करे जाने लगे। भीमबेटका में, महादहा में, सराई नहर राय जो आदमगढ़ में है, इसके अलावा लंगनाज जो गुजरात में है, इन सब में हमें ये अवशेष मिलते हैं। साथ में पेंटिंग्स वगैरह जो हमें भीमबेटका में देखने मिलती हैं वो एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और इसमें आप देखेंगे तो गजब की पेंटिंग करी गई, जिसमें रेड कलर जो है वो यूज किया गया है अगर आप हंटिंग के सीन दिखा रहे हैं, और ग्रीन कलर यूज करा गया अगर आप पीस वाले सीन दिखा रहे हैं। तो ये डिफरेंशिएशन भी उस समय था, ये आपको याद रखना है। बात करें अब हम Neolithic Age की, तो नियो का मतलब क्या होता है, जैसे आप देखेंगे अभी एक गाड़ी आई जिसका नाम है बोलेरो नियो। नियो का मतलब होता है न्यू।
न्यू। और लिथिक का मतलब मैंने आपको बताया, लिथिक का मतलब होता है स्टोन। तो यहां पर Neolithic आर्कियोलॉजिकल मटेरियल्स वगैरह इकट्ठे करने का, डिस्कवर करने का जो क्रेडिट है वो जाता है डॉक्टर प्रिमरोज को। साथ में अगर हम बात करें न्यू का, मैंने आपको मायना समझा दिया, न्यू मतलब नया और लिथिक मतलब हो गया आपका स्टोन। Neolithic रेवोल्यूशन जो एक शब्द है जो वी गॉर्डन शिल्डे ने टर्म किया था, ये कहते हैं ये Neolithic रेवोल्यूशन है। क्यों रेवोल्यूशन है? क्योंकि इसके बाद से ही इंसान ने फूड या फिर कल्टीवेशन शुरू कर दिया। अब वो फूड गैदरर से अब वो फूड प्रोड्यूसर बन गया था। तो ये अपने आप में एक रेवोल्यूशन थी, इसीलिए इसको वी गॉर्डन शिल्डे ने टर्म किया Neolithic रेवोल्यूशन के नाम से। Neolithic Age ही ऐसी एज थी जब आप देखेंगे कि ग्रेन प्रोडक्शन शुरू हुआ और सबसे पहले बार्ली उगाया गया। बार्ली उगाया जाता है एट हंड्रेड, एट थाउजेंड बीसी के समय पर, और उसी समय के आसपास में आपको गेहूं भी उगाते, उगाने के अवशेष मिलते हैं 8000 बीसी में। और ये सब कहां करा जा रहा था, ये आप देखेंगे वेस्ट एशिया में मेडिटेरेनियन सी के पास ये सारी चीजें हो रही थी। इसके अलावा तीसरा जो क्रॉप उगाया गया वो था राइस, और इसके अवशेष आपको मिलते हैं यंगजी रिवर जो चाइना की है, 7000 बीसी में इसके भी अवशेष मिल जाते हैं। तो सबसे पहले आप देखें तो सबसे पहले आपको बार्ली याद रखना है, फिर वीट याद रखना है और उसके बाद राइस। तो इस तरीके से क्रोनोलॉजी रही है Neolithic Age में एग्रीकल्चर की। एवोल्यूशन की अगर हम बात करें तो आप यहां पर देखेंगे कि जो हंट कर रहे हैं, कैटल रेयरिंग कर रहे हैं और एग्रीकल्चर कर रहे हैं, ये सारे काम एक साथ चलने वाले हैं। ये गेहूं उगाने वाले हैं, बार्ली, कॉटन, राइस, ये तमाम चीजें उगाने वाले हैं। अब इन सारी चीजों को अगर उगाएंगे तो इनको संभाल के रखने की भी दिक्कत है, तो इसके लिए अर्दन वेयर्स का यूज करा जाता था। मटके या बर्तन इस तरीके के मिट्टी के बनाए जाएंगे जिनमें खाना स्टोर करके रख सके। साथ में आप देखें तो व्हील जो है, जो चक्का है या फिर आप उसको कहते हैं सर्कुलर, एक इस तरीके की चीज होती है जो आपने गाड़ियों में लगी हुई देखी है, बैलगाड़ियों में देखी है, वो भी इसी समय पर बना लिए गए थे। कैटल्स में आप देखें शीप और गोट को डोमेस्टिकेट कर लिया गया था। साथ में आप देखें तो ये जो घर बनाया करते थे रेक्टेंगुलर होने वाले हैं या सर्कुलर, इस तरीके के घर बनाएंगे ये मिट्टी का और रीड का यूज करें। रीड जो है एक तरीके की ग्रास होती है जिसका यूज करा जाता था और घर की छतें वगैरह बनाई जाती थी। तो घर बनाने का काम है, सेटल्ड लाइफस्टाइल है, एग्रीकल्चर है, एनिमल हस्बेंड्री है, ये सारी चीजें करना शुरू हुआ था Neolithic Age में, जिसकी वजह से ये अपने आप में एक रेवोल्यूशनरी टाइम कहलाता है। टूल्स जो है वो और ज्यादा शार्प हो गए और ज्यादा सिमेट्रिकल, मतलब एक से हो गए, प्रॉपर एक से टूल्स बनाए जाने लगे, रॉ टूल्स आपको देखने नहीं मिलेंगे। साथ में इनमें पॉलिश होने लगी। जो हंटिंग है इसके साथ में एग्रीकल्चर के लिए भी बहुत सारी चीजें यूज करी जाती थी। जैसे आप देखें तो एग्रीकल्चर में हार्वेस्ट के लिए एक अलग तरीके का टूल यूज करा जाएगा, बाकी और चीजों के लिए जैसे सिकल है, सॉ, आरी का यूज करते हैं, ग्राइंडिंग स्टोन का जो अनाज है उसको पीसने के लिए यूज करा जाएगा, केल्ट का यूज करा जाएगा, डिगिंग स्टिक का यूज करा जाएगा, डैगिंग है, डैगर और स्लिंग शॉट, गुलेल जिसको आप कहते हैं, ये सारी चीजों का भी आप देख रहे हैं यूज करना शुरू कर दिया Neolithic Age में। कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स की अगर हम बात करें तो कश्मीर में आपको देखने मिलेगी Neolithic साइट्स के अवशेष, चिरांद जो कि बिहार में है, दोजाली हार्डिंग, बेलन वैली उत्तर प्रदेश की और मस्की।
इसके अलावा चोपानी मंडो बेलन वैली में, इसमें आपको अर्लीस्ट एविडेंस मिलते हैं पॉटरी, पॉटरी के। बुर्जोम में आपको अवशेष मिलते हैं कुत्ते के, जो डोमेस्टिकेशन ऑफ डॉग है इसके बारे में पता चलता है, और पिट गड्ढे में घर बने इसके बारे में भी पता चलता है, क्योंकि ये जम्मू कश्मीर के आसपास का इलाका है, एक नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट था जिसकी वजह से ठंड बहुत ज्यादा होती थी और ठंड से बचने के लिए ये जो ड्वेलिंग है ये पिट में गड्ढे में बनाते थे। कुलदीवा जो है और मागारा है, यहाँ पर आपको राइस कल्टिवेशन के अवशेष मिल जाते हैं। साउथ इंडिया की बात करें तो मस्की, ब्रह्मगिरी, हल्लूर, कोडेकल जो कर्नाटक में है, पायमपल्ली तमिलनाडु, उठनूर जो आंध्र प्रदेश का है, ये भी इंपॉर्टेंट Neolithic साइट थे। कुलदीवार जो है बेलन वैली का, यहाँ पर आपको थ्री फोल्ड Neolithic, चैल्कोलिथिक और आयरन एज सेटलमेंट्स देखने मिलेंगी। मतलब Neolithic, फिर उसके बाद कॉपर एज और उसके बाद आयरन एज, तीनों की सेटलमेंट्स आपको मेहरगढ़, आपको कुलदिवा बेलन वैली में देखने मिलेंगी। लाहौर देवा संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में आपको अर्लीस्ट एविडेंस मिलते हैं एग्रीकल्चर के इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। इसके पहले मेहरगढ़ पाकिस्तान को क्लेम करा जाता था अर्लीस्ट एग्रीकल्चर साइट के तौर पे। तो यहां तक हमें पता चल गया तीनों समय के बारे में। तो यहां तक हमें पता चल गया तीनों समय के बारे में। हमने Paleolithic age, Mesolithic और Neolithic Age के बारे में जान लिया है। अगर हम देखें तो ये जो मिड रीजन रहा है, बोलन रिवर जो उत्तर प्रदेश और नर्मदा के बीच का जो एक वैली वाला एरिया रहा है, यहाँ पर आपको तीनों कॉन्सिक्यूटिव एजेस देखने मिलती है, Paleolithic, Mesolithic और Neolithic. थ्री फोल्ड आपको एजेस या फिर थ्री फोल्ड लिथिक एजेस यहाँ पर देखने मिलती है। साथ में आप देखें जो अर्लीस्ट एविडेंस रहे हैं ह्यूमन के इंडिया में, वो आपको देखने मिलते हैं नर्मदा रिवर के बैंक्स पर, मध्य प्रदेश में हथनोरा करके जो गांव है वहां पर। तो इससे हमें पता चल जाता है कि ये जो इलाका रहा है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच में जो नर्मदा वैली का रीजन है, वहां पर आपको तीनों लिथिक एजेस के अवशेष मिलते हैं। इसके आगे हम बात करेंगे हमारे अगले डिस्कशन में चैल्कोलिथिक एज या फिर कॉपर एज के बारे में। कॉपर एज के बारे में हम डिस्कशन करेंगे और इसके साथ हम आयरन एज के बारे में भी डिस्कशन करने वाले हैं हमारे अगले डिस्कशन में। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेक्चर्स को देखते रहें, रिवीजन करते रहें। Thank you.